Friends, आज की इस video में हम स्विच बोर्ड की वायरिंग करना सीखेंगे। इस स्विच बोर्ड के अंदर हमने दो switch, एक सॉकेट, एक Indicator और एक बल्ब होल्डर लगाया है। तो इसके कंप्लीट कनेक्शन करना सीखेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, जो भी हमें बोर्ड लेना है, जितने भी साइज का हमें बोर्ड लेना है, उसके अंदर हमने switch, socket, Indicator, फ्यूज सबको लगा लेना है, अच्छे से टाइट कर लेना है पेच की सहायता से, या फिर मॉडुलर टाइप है तो मॉडुलर टाइप को अच्छे से सेट कर लेना है। ठीक है, जहां पे हमने होल्डर लगाना है, जहां पे लाइट लगानी है, वहां पे हमने होल्डर को सेट कर लेना है। ठीक है, ये हमारा इतना होने के बाद सबसे पहले हम चलते हैं इसके टर्मिनल के ऊपर। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये है switch और सॉकेट और Indicator के टर्मिनल। Indicator के अंदर मैं बता देता हूं फ्रेंड्स, फेज और न्यूट्रल दोनों डायरेक्ट आएंगे और जो switch है, switch के अंदर फेज सप्लाई आती है और आउटपुट सप्लाई निकल जाती है। जो सॉकेट है, सॉकेट के अंदर भी फेज आता है और न्यूट्रल आता है। ठीक है, और अर्थिंग की वायर भी कनेक्ट होती है। और जो होल्डर है, होल्डर के अंदर भी फेज और न्यूट्रल आता है। तो वो किस तरह से वायरिंग करनी है वो आज की इस video में कंप्लीट देखने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, जो Indicator है, Indicator का काम है कि इस जो स्विच बोर्ड है इसके अंदर पावर सप्लाई है या नहीं है ये शो करेगा, यानी कि ये इंडिकेट करेगा कि इस स्विच बोर्ड के अंदर सप्लाई है। ठीक है, अगर ये जलेगा तो इसके अंदर सप्लाई है, अगर नहीं जलेगा तो इसके अंदर सप्लाई नहीं है। ठीक है, तो अभी फ्रेंड्स हम करते हैं इसकी वायरिंग। वायरिंग करने के लिए सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, जो switch है, switch के अंदर फेज सप्लाई आती है और जो Indicator है उसके अंदर भी डायरेक्ट सप्लाई आती है। तो हम क्या करेंगे, एक Indicator का टर्मिनल और दो ये switch के टर्मिनल। अगर यहाँ पे तीन टर्मिनल, तीन switch होते तो तीनों के तीन switch ले लेते, अगर चार switch होते तो हम चारों switch के नीचे वाले टर्मिनल को कॉमन बनाते। तो अभी हमारे पास दो switch हैं, तो दोनों switch के नीचे वाले जो टर्मिनल है दो, एक और दो, और इसी के साथ हम एक Indicator का जो टर्मिनल है इसको हम तीनों को कॉमन बनाएंगे वायर की सहायता से। वायर से इसको जोड़ लेते हैं, लूप वायरिंग कर लेते हैं। फ्रेंड्स, अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने जो तीनों टर्मिनल थे, दो switch के और एक Indicator का, इनको हमने वायर से, येलो कलर की वायर से कॉमन बना लिया है। इस अब हम क्या करेंगे, जो हमारा switch है, switch का जो ये वाला switch है ये सॉकेट का है और ये वाला switch है वो है लाइट का, यानी कि होल्डर के लिए। तो जो ये वाला switch है, इस switch के ऊपर वाले टर्मिनल से हम एक सॉकेट के अंदर यहाँ पे वायर, अभी हमने क्या किया, जो सॉकेट का जो switch है वहां से एक वायर जोड़ा और सॉकेट के लाइन वाले टर्मिनल पे यहाँ पे लाके जोड़ दी है। अभी हमारे पास जो दूसरा switch है, इस दूसरे switch से यहां से लेके एक होल्डर तक एक हमने वायर को जोड़ना है। तो होल्डर के जो दो टर्मिनल होते हैं फ्रेंड्स, एक टर्मिनल के अंदर फेज आता है, दूसरे टर्मिनल के अंदर न्यूट्रल आता है। तो हम एक के अंदर यहां से वायर जोड़ के यहां पे switch के अंदर इसको जोड़ लेते हैं। फ्रेंड्स, अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने जो लाइट का switch था उसके साथ हमने यहाँ से वायर जोड़ी और उसको हमने होल्डर के एक टर्मिनल पे वायर को इसके साथ जोड़ दिया है। फ्रेंड्स अभी इस स्विच बोर्ड के अंदर दो टर्मिनल बचे हुए हैं, एक ये Indicator का और एक ये सॉकेट का। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, एक ब्लैक कलर की वायर लेंगे और यहाँ से लेके यहाँ पे इसको कॉमन बनाएंगे, क्योंकि ये है न्यूट्रल का पॉइंट। और फ्रेंड्स इसी के साथ हम यहाँ पे होल्डर के साथ जोड़ लेंगे, क्योंकि होल्डर के अंदर भी न्यूट्रल सप्लाई जाएगी। तो हम एक, दो और तीन, तीनों टर्मिनल को न्यूट्रल वायर से यानी कि ब्लैक कलर की वायर से इसको जोड़ लेंगे और इसके अंदर न्यूट्रल सप्लाई को जोड़ेंगे। तो सबसे पहले हम एक, दो और तीन, तीन टर्मिनल को कॉमन बनाते हैं। फ्रेंड्स अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं एक सॉकेट का टर्मिनल, एक Indicator का टर्मिनल और एक हमने होल्डर के टर्मिनल के अंदर ब्लैक कलर की वायर की सहायता से हमने इनको तीनों टर्मिनल को कॉमन बना लिया। सबसे पहले हमने यहाँ पे जोड़ा, उसके बाद यहाँ पे, और इसी वायर के साथ हमने सॉकेट के अंदर यहाँ पे जोड़ दिया है। तो इसकी जो इंटरनल वायरिंग है फ्रेंड्स वो कंप्लीट हो चुकी है। अभी हमें इसके अंदर फेज और न्यूट्रल सप्लाई को कनेक्ट करना है। तो हम जो न्यूट्रल सप्लाई आएगा उसको हमने जो न्यूट्रल वायर आएगी उसको हमने यहाँ पे जोड़ देना है। जब हम यहाँ पे जोड़ देंगे तो न्यूट्रल सप्लाई यहाँ पे भी आ जाएगी और यहाँ पे भी आ जाएगी। और जो फेज सप्लाई आएगी फ्रेंड्स उसको हम switch के इस वाले टर्मिनल पे जोड़ेंगे। तो यहाँ पे जोड़ेंगे तो इस वायर से यहाँ पे भी चली जाएगी और यहाँ से यहाँ पे भी चली जाएगी। तो चलिए हम फेज और न्यूट्रल को जोड़ देते हैं, उसके बाद आपको इसका ट्रायल टेस्ट करके दिखाते हैं। फ्रेंड्स अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने जो ब्लैक कलर का जो न्यूट्रल वायर है वो हमने यहाँ पे न्यूट्रल वाले टर्मिनल पे जोड़ दिया और जो येलो कलर का जो फेज वायर आएगा उसको हमने switch के नीचे वाले टर्मिनल पे जोड़ दिया है। तो अभी हम क्या करेंगे, जो फेज है और न्यूट्रल है इसको हमने पीछे से सप्लाई में कनेक्ट कर देंगे फेज और न्यूट्रल में, और इसको टेस्ट करके देखेंगे। इससे पहले हम इसको ड्रेसिंग कर लेते हैं और कनेक्ट कर लेते हैं। अभी आप देख सकते हैं हमने इस बोर्ड को अच्छे से सेट कर लिया है और जो होल्डर है होल्डर के अंदर हमने यहाँ पे एक बल्ब लगा लिया है ब्लू कलर का। अभी हम पीछे से इसकी सप्लाई को कनेक्ट कर देते हैं। तो आप यहाँ पे देख सकते हैं पीछे से हमने सप्लाई को जैसे ही ऑन किया तो यहाँ पे Indicator ऑन हो गया, ग्लो करने लग गया। तो इस तरह से आपको पता लग जाएगा कि स्विच बोर्ड के अंदर सप्लाई है या नहीं है Indicator की सहायता से। तो अगर आपको Indicator ऑन है तो आप इस बल्ब को भी ऑन कर सकते हैं। तो ये हमारा बल्ब का जो switch है ये वाला है, तो हम इसको इसकी सहायता से ऑन कर सकते हैं और ऑफ कर सकते हैं, ऑन कर सकते हैं और ऑफ कर सकते हैं। इसी तरह से आप सॉकेट के अंदर कुछ लगा के चार्जर वगैरह कुछ भी आपको यूज करना है जो कि बिजली से चलता हो उसको आप यहाँ पे लगा के चला सकते हैं। और इस जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारे पास एक टेस्ट करने के लिए बल्ब है, तो इसको हम टेस्ट करके आपको दिखाते हैं। ये देख सकते हैं आप ऑन हो गया, यानी कि हमारी जो सॉकेट है वो भी अच्छे से वर्क कर रही है। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस तरह से आप आसानी से दो switch, एक सॉकेट, एक Indicator और एक बल्ब होल्डर यानी कि एक स्विच बोर्ड की वायरिंग करना सीख सकते हैं आसानी से। अगर आपको इस video में कुछ समझ में ना आए तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक और शेयर जरूर कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।